गुड मॉर्निंग बच्चो अब हमें 30 चीजे काउंट करना आता है चलो अब हम 30 के आगे भी सीखेंगे हमें पहले से पता है 3 bundles of 10 का मतलब है 3 10s यानि की 30 और अगर हमारे पास 3 bundles और एक और स्ठिक है तो 3 bundles of 10 का मतलब है 30 और एक और 1 मतलब 31 तो हुए 31 स्टिक्स ठीक है तो हमने देखा 31 स्टिक्स का मतलब है 3 10s और 1 स्टिक इसी तरह अगर 3 bundles of 10 स्टिक्स है और 2 स्टिक्स भी तो क्या हुआ 30 स्टिक्स 31, 32 यानि की 32 स्टिक्स तो 32 का मतलब हुआ 3 bundles of 10 स्टिक्स और 2 स्टिक्स समझे इसी तरह 30 स्टिक्स और 3 स्टिक्स का मतलब 30 स्टिक्स 31, 32, 33 यानि की 33 स्टिक्स तो 33 स्टिक्स का मतलब है 3 10s और 3 33 चलो हम गिनते हैं 30 स्टिक्स और 4 स्टिक्स क्या हुआ ये 30 स्टिक्स 31, 32, 33, 34 हाँ ये 34 स्टिक्स है तो 34 स्टिक्स का मतलब हुआ 3 bundles of 10 स्टिक्स मतलब 30 और 4 स्टिक्स इसी तरह 30 और 5 हुए 30, 31, 32, 33, 34, 35 ये 35 स्टिक्स है तो 35 स्टिक्स का मतलब हुआ 3 bundles of 10 स्टिक्स और 5 स्टिक्स 3 bundles of 10 स्टिक्स और 7 स्टिक्स का क्या मतलब हुआ 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 हमारे पास 37 स्टिक्स है इसी तरह 3 bundles of 10 स्टिक्स और 8 स्टिक्स का मतलब हुआ 38 यानि की 38 स्टिक्स तो यहां पर 39 स्टिक्स है और अगर हमारे पास 3 bundles of 10 स्टिक्स है और इसके अलावा 10 और स्टिक्स हो गई तो चलो हम बाकी 10 स्टिक्स का एक बंडल बनाते हैं तो अब हमारे पास 4 bundles of 10 स्टिक्स है 10, 10, 10, 10 तो इसका क्या मतलब हुआ 4 bundles of 10 का मतलब हुआ 4 10 या 40 तो यहां पर 40 स्टिक्स है चलो फिर से दोर आते हैं जो हमने आज सीखा 3 10 यानि की 30 3 10 और 1 हुए 31 3 10 और 2 का मतलब है 32 3 10 और 3 हुए 33 3 10 और 4 हुए 34 3 10 और 5 का मतलब है 35 3 10 और 6 हुए 36 3 10 और 7 का मतलब हुआ 37 3 10 और 8 हुए 38 3 10 और 9 का क्या हुआ 39 4 10s 40 के बराबर होते हैं तो आपको 1 से लेके 40 तक काउंट करना आ गया बहुत बढ़िया बात है न ये आज के लिए इतना ही बाई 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 बच्चो